अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे khade masale ka gosht, जो कि बहुत ही आसान तरीके से हम बनाएंगे। बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट से बेहतरीन आपकी डिश बनकर तैयार होगी और बहुत टेस्टी बनेगी। तो चलिए देख लेते हैं khade masale ka gosht हम किस तरह से बनाएंगे। सबसे पहले एक प्रेशर कुकर ले लेंगे और इसमें आधा कप तेल गरम कर लेंगे। और जब तेल गरम हो जाएगा कुछ साबुत garam masala इसमें डालेंगे, जिसमें कि एक दालचीनी का टुकड़ा है, आधा टीस्पून काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, पाँच छोटी इलायची और आठ दस लौंग है और एक जावित्री का फूल है। इन मसालों को हल्का सा क्रैकल कर लेंगे, साथ में दो तेज़पत्ते भी डाल देंगे। जब मसाले हल्के से क्रैकल हो जाएंगे हमें डालनी है इसमें प्याज। मैं एक किलोग्राम मीट यूज़ करूँगी, जितना मीट है उसकी आधी आपको प्याज लेनी है। मैंने आधा किलोग्राम प्याज ली हुई है। छः medium साइज़ की प्याज़ें हैं ये, जिसको मैंने रफली चॉप किया हुआ है, रफली स्लाइस किया हुआ है, फ़ाइन नहीं काटा हुआ है इनको। अब हमें प्याज को चार से पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेना है। हमें प्याज का रंग तो नहीं बदलना है, लेकिन थोड़ा सा इसको सॉफ्ट कर लेना है। इससे क्या होता है, प्याज के अंदर जो एक मिठास होती है वो ख़त्म हो जाती है। जब प्याज सॉफ्ट हो जाएगी इसमें हम डालेंगे एक किलोग्राम मीट। मैं यहाँ पर बड़े का मीट यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो mutton भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप चाहें तो chicken भी यूज़ कर सकते हैं। अब हमें इसको भी फ्राई कर लेना है। जब तक जो मीट है इसका कलर ऑफ वाइट नहीं हो जाता है तब तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मीट का कलर ऑफ वाइट हो गया है। पाँच से छः मिनट हाई फ्लेम पर मैंने इसको फ्राई किया था। अब दो tbsp बारीक कटा हुआ लहसुन, दो tbsp बारीक कटी हुई अदरक इसमें डालेंगे। पाँच से छः सूखी हुई लाल मिर्च डालेंगे। एक tbsp कुटा हुआ साबुत धनिया डालेंगे और वन एंड हाफ टी स्पून ज़ीरे का पाउडर डाल देंगे। और वन एंड हाफ टी स्पून मैं नमक डाल रही हूँ, बाद में नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून डालेंगे garam masala का पाउडर और इसी के साथ रफली चॉप किए हुए टमाटर इसमें डाल देंगे। तो ये चार medium साइज़ के टमाटर हैं, क्योंकि आजकल टमाटर महंगे हैं, बहुत से व्यूवर्स कमेंट करने वाले हैं, तो फिर आप टमाटर ना डालें, आप इसकी जगह पर एक कप दही यूज़ कर सकते हैं अगर आप टमाटर यूज़ नहीं करना चाहते हैं। और हाँ, पाउडर मसालों में वन बाय फोर टी स्पून के करीब इसमें हल्दी का पाउडर भी डालेंगे, बस थोड़ी सी डालेंगे लेकिन डालेंगे ज़रूर। अब मिला देंगे इन सभी इंग्रेडिएंट्स को। अब हमें यहाँ पर इसको भूनना नहीं है, पहले हम इसको गला लेंगे, उसके बाद हम इसको भूनेंगे। तो अभी सब कुछ मैं अच्छी तरह से मिला दूँगी, फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो मैं इसमें बस आधा कप पानी डाल रही हूँ, क्योंकि मीट भी पानी छोड़ता है और प्याज भी पानी छोड़ेगी, टमाटर भी पानी छोड़ेंगे, तो आधा कप पानी सफिशेंट है। आ, अब हम प्रेशर कुकर की लेट लगा देंगे। हाई फ्लेम पर एक प्रेशर आने के बाद गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसको तकरीबन बीस मिनट के लिए पकाएंगे, क्योंकि ये बड़े का मीट है, बीस पच्चीस मिनट लगते हैं इसको गलने में। अगर आप mutton यूज़ कर रहे हैं तो दस से बारह मिनट में mutton गल जाता है प्रेशर कुकर में।
और जब इसका प्रेशर ख़ुद से निकल जाएगा तब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और अब हमें इसको भूनना है। तो गैस की फ्लेम को हाई करके हमें इसको भून लेना है। जब तक भून लेंगे जब तक ये अच्छी तरह से भुन नहीं जाता है और तेल जो है वो सरफेस पर नहीं आने लगता है। तो हाई फ्लेम पर मैंने इसको तकरीबन आठ से दस मिनट के लिए भूना है और हमारा khade masale ka gosht बनकर तैयार है। अब इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, बीच से स्लिट करी हुई हरी मिर्च डाल देंगे या फिर हरी मिर्च को आप काट कर भी डाल सकते हैं। और बहुत ही टेस्टी हमारा khade masale ka gosht बनकर रेडी है, जो कि बहुत टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। और इस तरह से आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही ज़बरदस्त khade masale ka gosht बनकर तैयार है। और आपने देखा इसको बनाना भी बेहद आसान है। तो जब भी आपको कुछ जल्दी से झटपट से बेहतरीन नॉनवेज में डिश बनानी है तो इस तरह से आप इसको बना सकते हैं। आप इसको chicken या फिर mutton में भी बना सकते हैं, बस कुकिंग टाइमिंग कम हो जाती है chicken या फिर mutton में। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।